जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे साल 2021 में देवशयनी एकादशी कब है, 19 जुलाई को या 20 जुलाई को। व्रत आपको किस दिन रखना है, पूजा व पारण का शुभ मुहूर्त क्या है तथा देवशयनी एकादशी के दिन भूल कर भी ना करे ये काम, वो कौन से ऐसे एक काम है जो कि आपको देवशयनी एकादशी के दिन भूल कर भी नहीं करना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। एकादशी तिथि का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। यह तिथि भगवान विष्णु जी को समर्पित है। आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को हरिशयनी एकादशी, देवशयनी एकादशी, padma ekadashi आदि नामों से जाना जाता है। इस दिन से चतुर्मास का प्रारंभ भी होता है। मान्यता है कि इस दिन श्री हरि विष्णु चार महीनों के लिए शयन को जाते हैं। इन चार महीनों तक किसी भी तरह के शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। आपको बता दें कि साल 2021 में देवशयनी एकादशी 20 जुलाई को रखा जाएगा। एकादशी तिथि की शुरुआत 19 जुलाई को रात्रि नौ बजकर उनसठ मिनट पे होगा। वहीं एकादशी तिथि की समाप्ति 20 जुलाई को संध्या समय में सात बजकर सत्रह मिनट पे होगा। एकादशी तिथि व्रत के पारण का समय होगा 21 जुलाई को प्रातःकाल पाँच बजकर छत्तीस मिनट से लेकर प्रातःकाल आठ बजकर इक्कीस मिनट तक। पंचांग के अनुसार 20 जुलाई दिन मंगलवार को आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की देवशयनी एकादशी तिथि से ही चतुर्मास शुरू हो जाएगा। शास्त्रों के अनुसार इस एकादशी से ही भगवान विष्णु विश्राम अवस्था में चले जाएंगे। इसके बाद 14 नवंबर 2021 को देवोत्थान एकादशी पर भगवान विष्णु का शयन काल समाप्त होगा, जिसके साथ ही शुभ और मांगलिक कार्यों की शुरुआत हो जाएगी। देवशयनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि के बाद व्रत का संकल्प ले और एक साफ चौकी पर गंगाजल छिड़के। अब उस पर भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित करें। प्रतिमा को पुष्प, धूप, दीप और तुलसी पत्र अर्पित करें। इसके बाद भगवान विष्णु जी के मंत्रों का जाप कर भगवान विष्णु को शयन कराएं। आपको बता दें कि यह साल की सबसे बड़ी एकादशी में से एक होती है, इसलिए आज के दिन घर में प्याज, लहसुन और तामसिक भोजन का प्रयोग भूल कर भी नहीं करना है, चाहे आप व्रत करें या ना करें। ऐसी मान्यता है कि देवशयनी एकादशी के दिन दक्षिणावर्ती शंख में साफ पानी भरकर उससे भगवान विष्णु जी का अभिषेक करना चाहिए। तो दोस्तों, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.